मैं सत्रा दिन में पहच्चान गया कि इनके खाकी रंका है क्या मैं मर जाओ तब आप लोगों को तसली होगा या मैं यहां से जले जाओंगे और ऐसे ही सौधी किसम के लोगों को ठेक करने के लिए हम लोगों ने उत्तर प्रदेश फुलिस में 20% महिला आरक्सी भरती करने का निड़ने लिया है अपनी बदजुबानी के लिए मशूर समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान ने एक बार फिर ऐसा बयान दे दिया है जिसने सपाई मुखिया खिलेश यादव की फजीहत तो कराई ही साथी बसपा सुप्रीमो मायवती भी लपेटे में आ गई है क्यूंकि इस चुनाव में सपा और बसपा साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और दोनों ने मिलकर रामपूर लोकसभा सीट से आजम खान को उमीदवार बनाया है दरसल रामपूर से बीजेपी के टिकट पर मैदान में उतरी जैप्रदा से चिढ़े आजम खान ने रविवार को अखिलेश यादव की मौजूदगी में बेहब शर्मनाग बयान दे दिया जैप्रदा पर निशाना साथते साथते मर्यादा लंग गए आजम खान ने उनके अंडरवेर का रंग तक बताने की कोशिश की जान गया जब इस शर्मनाग बयान पर सपा के वरिष्ठ नेता आजम खान की फजीहत होने लगी तो तुरंत बयान पर सफाई देने में भी जुट गए आजम ने कहा कि मैं रामपुर से नव बार विधायक और एक बार मंत्री रहा हूँ मुझे पता है क्या कहना है अगर कोई ये साबित कर दे कि मैंने किसी का नाम लिया और किसी का नाम लेकर अपमान किया तो मैं चुनाव से हाथ पीछे कर लूँगा अब आजम खान भले ही सफाई देते फिर रहे हो लेकिन जो फजीहत सपा बत्पा और खोद आजम खान की होनी थी वो तो हो ही गए उनके बयान का संग्यान लेते हुए महिला आयोग ने नोटिस भी थमा दिया है तो वहीं बीजेपी उमीदवार जैप्रदा ने आजम के च पीटते हैं तो लोगतंत्र का क्या होगा समाज में महिलाओं के लिए कोई जगे नहीं होगी एक महिला को हम लोग इसको रिपीट भी ने कर सकते हैं इसको वापस हम ये ये टिपनी किया करके हम मूझ से बोल भी नहीं सकते हैं उस तरह के जबान इन्होंने इस्तमाल किया है इस बार तो मतलब हद पार कर दिया अब मेरा क्षमता खतम अब मेरे लिए वो खबीबी अजाई नहीं है कुछ भी नहीं है वो हमारे ली एतना दुश्मनी बना दिया पता नहीं मैंने उनके लिए क्या किया है मैंने ऐसे कौन सी बात कर दिया कि वह इस ट्रह की टिपञी कर रहा है लेकिन उसके उपर यफयार भी हुआ है तो इसका मतलब यह है कि यह जनता के तक सब Judah पंचा होगा महिलाओं के समाज में महिलाओं के स्थान भी नहीं मिलागा बहलाओं के रक्षा नहीं है हम यह चैनल की नहीं एक सभी अस्यांiger के मैं धित दरोली जाओंगे आप लोगों को तसली होग यहां से जले और उनके संसकारों को भी प्रदर्सित करता है। समाजवारी पार्टी के अध्यक्स की इस पर चुपी और उनके गड़वंदन के नेता महला होते वे भी सुस्री मायावती जी की भी चुपी यासर चकित करने वाली है और बहुत दुखद भी है। ऐसे ही लोगों के लिए जो लोग महलाओं के प्रतिस प्रकार के अभद्र भासा का प्रयोग करते हैं इसे लोगों के लिए हम लोगों ने उत्तर प्रदेश में सरकार आने के बाद एंटी रोमेश्कौाइट का गठन किया था। और ऐसे ही सौधी किसम के लोगों को ठेक करने के लिए हम लोगों ने उत्तर प्रदेश पुलिस में 20% महला आरक्सी भरती करने का निड़ने लिया और कारवाई हमारी युद्धस्तर पर चल लई है। लेकिन आजम खान का वयान अत्यन तो सर्मनाख है, घाटिया सोच को प्रदर्सित करता है, समाजवादी पार्टी के बारे में जो आम जन की धार्णा है, उस धार्णा का एक और उधारन प्रस्तुत करता है। आपको बता दें आजम खान और जैप्रदा के बीट जारी अदावत कोई नई बात नहीं है। बजरंग बली को बजरंग अली बता कर भी विवादों में रह चुके हैं आजम खान। ये परीचान है जो देर को सक्तान पहेंदी को सक्तान हुसेन के दाख्र करने की नम्ची देर है। आजम विवादों महान मिलावट के एक वर्मित्वार है जिनको बाबा साथ की मूटी को माला प्रगाना दे मन्जूर नहीं है। ये जिनका हैं जी इनके लिए मूद मां रही है। वही हमारे पबुआ वो दिन में भूल गए। जहाँ पहें जी नेर्टाजी को भागत खाने भिजवाने की सरा दिया सकती। साथियों, राजने की स्यां क्यां सकत्वाएं। आज आज से साथ का सकत्वार है। अच्छी जाने पर जोचिदार है। जाने पर जोचिदार है। जाने पर जोचिदार है। जाने पर जोचिदार है। इसमें पहले की सारी खालिया पीछे छुद गई है। रंदार हम एया, पीरा दिमा, पीरा दिमा, बना हो जाएंगे दोचा। आपियों, दुनिया में उसी की बात सुनी जाती है। इसमें समोचा है। जो सिर्फर मोलता रहता है उस्ति कोई नई स्वुनता है हाले नहें नहें हालें काहिए हालें इस ने ठारब को पर माई नहें हालें जबना एका थंकल्पा हम समने लिया है वो भारत दंदार भी होगा और अफ़रतार भी होगा पहले क्या होता था पहले क्या होता था पाकिस्तानी थे आतंगे आते थे हमारे हाथ समाते करते जाते थे अज कंगरे की सरकार दुनिया में रोची प्यावे मारा आगा देकार देकार यहीं करते जना जोना रोचे जना पिजार भी होता थे हमारे है अब आतन के शरपरश्टों में जब पूरी में गल्टी की, तो देश की बीज जवामों ने तर्शी कंसाइट करके, दिन में भी सारे दिखा दें। जवामों ने दूरी में गल्टी की, तो अमने उन्हें एर साइट करके, दिन में गुष कंबाद। च्रशी में खिर अिर आगे typically अरी जकले के पिर देश के सी सिर्वां है करल दो भी जवामों ने पनले करके, तो आज करह दो समय है इर वामों के अड़ी जवामों यहामों च्रूब ज़र दाद। तो च्रूब झाल